है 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 लोग इवरिवन आइम अंकित मेंटर ओफ एसम अकेडमी अच्छा मेरा ना एक सपना है ठीक है मुझे करना क्या है मैं सिंगापूर होना जाना चाहता हूं यार तो बहुत दिन होगे बाद में कद गया नहीं इंडिया सभार तो क्या होगा अब सिंगापूर जाना है उसके लिए फिर पैसे बीचिहें बहुत सारी है व्यच्त ना लॉट के टिक禰刻 मैं गाड़ी में चला जाऊंगा टीक है तो मुझे फिर उसको लिए नहीं पैसे डालता गया अगर मेरे पैसे बनते गए फ्लाइट के टेकट गए तो क्या इसमें मैं कोकी डाल सकता हूं बिस्केट डाल कांथ ला सकता हूं नहीं राइट गुल लग में बिस्केट नहीं डालते हैं है ना चला इसको यह देते हैं अभी आगे बढ़ते हैं अच्छा लेक्टर सप्पोस यह क्लास 10th की भूस का कलेक् रही है तो यह 10th की बुक्स का एक कलेक्शन है और इस कलेक्शन में मैं डालना चाहता हूं यह बुक यह पता बुक कौन सी है 11 की मैट्स की जो आने वाले आपका एक अगला साल खराब करेगी आपकी रात्तों की नेंद उडाएगी यह वह बुक तो मैं इस बुक को इस क्ले यह क्लेक्शन 10th की बुक्स का है और यह 11th की बुक है तो इस क्लेक्शन में नहीं जाएगी चलो इस एक्जामपल को मैंने रखा यहां पर चलो उसके बाद एक next एक्जामपल की बात करते हैं चलो लेक्टर सपोज अभी मैं जैसे 10th पास आउट की है मैंने रोध हो के एक सा जैसे 10th का नौनं-धिकल का सेट दे दो मुझे बूस्का राइट तो क्या होगा वह आपको बुक्स देगा एक टा सब्सक्वर्ट उस ने आपको फिजिक्स की दी केमिस्ट्री की दी मेंच की इंग्लिश की दी और साथ मुछा बैलोजी की भी देदी आप तो पैसे देने हैं बुक्स के है ना आप इसोचो के क्या यार भाईया बुक बेचने चक्रमें बुझे चुना लगा रहे हो है ना क्योंकि नॉन मेडिकल में बाइलोजी तो आती नहीं है बट हाँ इसकी जगर को आपको फिजिक्स की बुक देखता दो अब फटाफट ले लेते हैं य यह आपको काफी clear है कि मेरे स्लेबल्स में बाय लोगे नहीं है तो मैं यह सेट ले रहा है तो इसके बारे में आपको बता चुका हूँ ऐसे ही मेरा तीसा example भी है तो दूसरे example में, mye set बनाए 10th की books का तो उस set में 11th की books नहीं आएगी और 3 Eksampell में 11th की books का set बनाए उसमें biology की books नहीं आएगी क्योंकि म trás जांस सेट बना रहा हा हूँ, अचा ऐसे ही अगर मेडिकल का सेट बनाता तो उसमें matt नहीं आएगा, So इन तीनों example में कुछ चीज़े common हैं हम collection मना रहे हैं कि इनी चीज़ों का जिसमें हमें काफ़ी clear है कि क्या चीज आएगी क्या नहीं आएगी राइट चलि तो इस चीज़ को हम क्या बोल रहे हैं एक सैट ही तो बना रहे हैं पैसों का बुक्स का यहां पर भी बुक्स का सैट बना रहे हैं तो चलि स्टार्ट करते हैं हमारा पहला टॉपिक हमारे स्लेवर्स में 16 चैप्टर से 1 to 16 ठीक है और सिक्स इनिट्स में वो डिवाइड है स्लेवर्स की जो आउट लाइन है वो मैं आने वाले वीडियो में आपको बनाकर दिखा दूँगा क्या सर्भी स्लेवर्स जा रहे हैं लिखवाए जा रहे है है जब देना टीचर एपने मरजी से ही आह सै ना चलो तो पहला टॉपिक में पर स्फ़स्ट कर रह है और बहुत बहुत ज्वाध आसान टॉपिक है ठीक है थिक इसका नम ए जो पहले definition में आपको लिखवाऊंगा, वो set की ही होगी, set का आपको सबको पता है, एक collection होता है that is called a set, right तो क्या definition set की a well defined collection of objects मतलब मुझे करना क्या है मुझे एक collection मनाना है और वो collection कैसा होना चीए well defined, by well defined we mean by well defined हमार मतलब क्या है, well defined का मतलब ये है कि हमें पका पता है उस collection में कौन से elements या कौन से objects आएंगे या कौन से नहीं आएंगे, right जिसे हमने वो books का set बनाया था 10th की books का, तो वो 11th की book नहीं आएगी उसमें, क्योंकि वो 10th की books का set है, है ना तो well defined का मतलब ये होता है, मतलब अगर मैं इसको थोड़ा और elaborate करू, by well defined we mean there shall be no confusion regarding the inclusion and exclusion of objects उस set के अंदर जो कुछ भी पड़ा होगा, that is called an element or object मतलब जैसे मैं एक box बनाया, उसमें मैं books डाले जा रहा हूँ, ठीक एक बड़ा सकाटन box है, मैं समें books डाले जा रहा हूँ, तो एक set बना रहा हूँ, मैं 10th class की books का, right तो वो जो भी उस box में जाएंगी चीज़े, जितनी भी books जाएंगी, जो उनसी भी जाएंगी, उन हर एक को हम element बोलेंगे, या object बोलेंगे, मतलब जो set के अंदर पड़ा होता है, उसमें क्या बोलते है, element या object, ठीक है, चली, तो set का मतलब क्या हो गया, एक well defined collection, well defined का मतलब है, family के head पापा होता है, बट चलती किस की है, मम्मे की, right, मतलब पापा supreme court तो नहीं है, पापा तो high court है और मम्मे क्या है, supreme court, तिखाने के लिए पापा supreme court है, और मम्मी high court है, but actual reality क्या है, पापा बेचारे high court, मम्मी बेचारी, इस पापा की छुटी होगी, मम्मी Supreme Court, तो क्या हुआ एक दिन पापा की छुट्टी होगी पापा ने सोच है यार आस्तों मेरी छुट्टी है मैं क्या करूँगा मैं घर बैठूँगा आराम से मोवी देखूँगा बच्चों के साथ टाइम स्पेंडे करूँगा फिर रात को दोस्तों के साथ भूहने जाओंगा और इतने तो रषण दतेर में मम्मी को पता लग गया मम्मी आई ठैला ले के ऐसे मचीती शुनते हो yellow थैला सब्जी ले कर आओ पापा बेचारा हाई कोट मम्मी सुपरिंच अब सुपरिंच कोट का ओडर तो मानना ही पड़एगा हाई कोट कॉиях पापा बैचारा तैला ले लू लिया गाजर ली टमांटर लिया मटर लिया है ना पापा ने उसको थैले में डाल लिया अब पापा के पास आया फो किसका पापा की लाडली बेटी का फेल पापा मुझे न मिठाय कानी है पापा ने बोला हाँ हाँ जुरूर तो पापा गए अब मिठाय की शौप पे बिक कानेर पे ठीक है पापा पी कानेर के पास गए पापा ने क्या किया रजगुले ले लिए तो अब वो जो रजगुले का डबा है ठीक है उसमें रजगु क्या हो रहा है हमारे पाफ से यह दो collection है एक मिठाई का और एक vegetables का इसके जो elements है वो इसमें नहीं जाएंगे इसके जो elements है वो उसमें जी नहीं जाएंगे तो मैं confirm है जैसे suppose करू लेटर से मैं आपको बोलता हूँ कि मुझे मिठाई खानी है तो आपके मन में क्या आएगा बर्फी आ सकती है रस गुल्ले आ सकते है इंकलाब जामू ना सकती है चम चम आ सकती है अगर मैं यह बोलू कि मुझे मिठाई खानी है क्या आपके मन में याएगा वो क्रेला दे दे होगा कि यह well defined collection है मतलब यह set बनाओ तो मैं confirm होगा कि कौन सा element इसमें आएगा कौन सा इसमें नहीं आएगा राइट चलो एक mathematical example की बात करते है mathematics पे हम सबको पता है natural number जो होते हैं वह one से start होते है one two three four five six seven eight nine ten और यह से चलते जाते हैं मतलब अगर मैं natural numbers का एक set बनाओं एक collection मनाओं तो उसमें zero तो नहीं आएगा है ना क्योंकि natural number one से start होते हैं और zero one से पहले आता है तो जो natural numbers है उसमें one आएगा two आएगा पर zero नहीं आएगा राइट तो यह एक mathematical example है ठीक है अच्छा I suppose करूं लेक्टा से मैं आपसे पूछता हूं कि आपके बनमन में सोचू ठीक है तो मैं आपसे पूछता हूं कि पहले चार prime numbers का set बनाओं पहले चार prime numbers का सेट बनाओं हमें पता है पहला prime number two होता है तर फिर three , five , फिर seven, चार होगे, तो मैंने क्या किया, उन चार numbers को एक box में डाला, एक set बना दिया, अब मैं आप से ये पूछना चालता हूँ, क्या उसमें four आएगा, नहीं, है न, क्योंकि four तो prime number नहीं होता, अच्छा मैं आप से पूछता हूँ, चलो, eleven आएगा, नहीं, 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 though eleven is a prime number, but मैंने पहले चार prime numbers की बात की है, और पहले चार में eleven नहीं आता, राइट, सही बात है न, इसमें, चलो, तो this is how we define the set, एक और example आपको यहां पर लेकर दिखाता हूँ, अच्छे, सबसे पहले चलो, बात करते हैं, कि set को लिखा कैसे जाता है mathematics में, ऐसा थोड़ी है कि मुझे वेजिटेबल मार्केट गया था पापा और वो थैले की बात, मैं अब थैला लिखूँगा नहीं, राइट, तो mathematics में कुछ notations होती है, जो particular notation के हिसाब से ही हम लिखते हैं, तो बात यह निकल के आई, कि mathematics में set को कैसे लिखा जाता है, उसकी representation कैसे हो सकती है, तो mathematics म मैं आपको आने वाले वीडियोस में बताऊंगा, बट उन में से एक example, एक तरीका मैं आपको यहापे करके दिखा रहा हूँ, दिखो आपको लिखना कैसे है, तो आपको representation कैसे देनी है, तो representation of a set, suppose करो, मैं पहले 5 natural numbers लिखना चाहता हूँ, suppose करो, मैं पहले 5 natural numbers लिखना चाहता हूँ, तो first 5 natural numbers are 1, 2, 3, 4 and 5, right, तो मुझे यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5 लिखना है, तो मैं कैसे लिखूँँगा, देखो set को कैसे represent करूँगा मैं इसको, क्या करो, ऐसे रहा, curly brackets लगाओ, ठीक है, और इसके अंदर वो डाल दो जो तुमसे पूछा गया है, उसे क्या पूछा गया है, 1, 2, 3, 4, 5, है ना, तो उनको डाल दो, कोमा लगाकर, 1, 2, 3, 4, 5, as simple as that, है ना, तो ये एक set है, mathematics में set को ऐसे represent करते हैं, ठीक है, तो ये मैंने ऐसे लिख द numbers का, make me a set of first for prime numbers, तो set बनेगा, 2, 3, 5, and 7, ठीक है, चलो एक set और बनाते हैं, चलो हम 5 के first 3 multiples का set बनाते हैं, 5 के first multiples मतलब, 5 का पहला multiple कौन सा होगा, 5, दुसरा कौन सा होगा, 10 और तिसरा कौन सा होगा, 15, 15, तो कैसे मैं आउंगा set में, मुझे set बनाना है, तो मैं ऐसे brackets लगाऊंगा, 5, 10, अचा देखो, मैं 10 को यहां लिख रहा हूँ, 15 को यहां लिख रहा हूँ, है ना, मैंने third multiple पहले लिख दिया, second multiple बात में लिखा, and this is correct, इसमें कोई good word नहीं है, क्यों ऐसा possible है, देखो एक अचा रिशे करके लिख दिये, मतलब set जो है, वो काफी पढ़ा लिखा इनसान है, वो partiality नहीं करता, थेक है, उसको फर्क नहीं पढ़ता है, उसके अंदर जो पड़े है, पहले को लिखा है, उसके बाद को लिखा है, मतलब set में order नहीं होता, आप चाहे 1 पहले लिखो, आ मैं चाहे ऐसे लिखूं 3 1 4 2 5 doesn't matter यह तीनों सेम बाते हैं तो सेट में ओर्डर नहीं होता तो इसको मैंने लिखा था 5 15 10 आप इसको 5 10 15 लिखो हो इट विल नोट चेंज राइट सेट विल भी सेम ठीक है चालो अच्छा मुझे बात बताओ लेट असे मैं आप पांच छे जने एक जिगहां पर खड़े हैं ठीक कोई दूर से भाग भाग किया है ओए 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 हम 5 के 6 के 6 उदर देखेंगे भाई यह बुला किसको हो रहा ह अब सेम देखों यहां पर सेक्स पड़े हैं वह बुला ओए यह थीं दों भी सोचेंगे किसको बुला रहे हैं तो इसो गटबट हो जाएगी मैं बुलाना चाहता हूं इसको पता लगा यह आ गया या यह आ गया पर मैंत इसको बुलाना चाहरा था है ना तो basically क्या करना होगा हमें इन्हें नेम देना होगा है ना हमें इन्हें नाम देंगी जैसे suppose करो अब 5-6 लोग खड़े हैं उनमें से एक क्रिष्ट भी खड़ा है ठीक है उसने बॉला ओई क किसी दरा भाई किस्तों भागवा कि आ जाएगा ना क्योंकि particular एक बंदे के उपर में point out कर दिया पर किसके पास नाम ही नहीं होता तो वह पांच के पांच-छी किछे देने करते वह किसको बुला रहा है सारे सारे बाकिया जाते है ना यह से suppose करो मेरे पास मिठाई है खाने क है ना आपकर तो कुछ मिलेगा ही ने सारी मिठाई तो वो खा जाएंगे है ना तो क्या होना चाहिए उन particular जो elements है जो वो इंसान आपकी जो दोस्त है उनके पास नाम है सबका अलग-अलग नाम है ठीक है तो ऐसे ही अगर मुझे इन set की बात करनी है और मैं किसी एक set को बु पेटा हूँ जब भी मैं नाम दूँगा mathematics में set theory में उनको मैं capital letter से दूँगा a b c d e f g कुछ b up to z बट मैं दूँगा capital letter से small से नहीं तो जैसे suppose करो इसको मैंने नाम दे दिया a इसको दे दिया b और इसको दे दिया g मेरी मर्जी ठीक है इसको b दो इसको a दो इसको g दो बट नाम देना है और नाम किस से दूँगा मैं हमेशा capital letter से small letter से नाम नहीं दूँगा मैं मतलब इसको मैं small a small b small g नहीं लिखूँगा ठीक है तो this is how हम एक set को represent करते हैं उसको कैसे हम नाम दे सकते हैं चलो अच्छा आप देखो एक चीज़ में आपके हाप समझाने जा रहा हू हूं तो लेकर से यह से मैं इसमें किसों नहीं होगा अगर सेट का order order की बात करें सेट में तो सेट में order नहीं होता है आप किसी element को आगे लिखो किसी को पीछे लिखो डिजन मैटर रहे इस इस नोट कॉमपेटिक्शन की कोई फास्ट आएगा कोई सेकंड कोई थर्ड कोई इसा कोई सीन नहीं है यहां पर कोई भी element आगे पीछे आ सकता है we don't care अच्छा देखो आपको मैं एक notation बताता हूं यहां पर काफी एजी सी notation है तो let's say मेरे पास set a है this is a ह Alter Security में रब कर देता हूं मेरे पास a है और इन सब को मैंने रब कर दियां यहांपर आप कि अब एसेट है एक के अंदर कौन कौन पढ़ा है वन पढ़ा है टू पढ़ा है थ्री पढ़ा है ।ो पढ़ा है ना फाइफ पढ़ा है वो भी एका element है, four है, वो भी एका element है, five है, वो भी एका element है, तो देखो, अगर मुझे represent करना हो, कि कौन किसका element है, तो मैं कैसे represent करूँगा, तो मैं क्या करूँगा, one किसका element है, एका ना, one किसका element है, एका, तो ये किसका element है, इसकी नोटेशन है, एक representation है, देखो, हम mathematics को लें बहुत lazy होते हैं, simple सी बात ही है, हमना हर बार नहीं बोलेंगे, कि यह उसका element है, यह उसका element नहीं है, ठीक है, हम है बड़े lazy, तो वो किसका element है, इसकी एक particular notation है, and that is this, जो e जैसा लग रहा है न, यह, मतलब one belongs to a, जो one है, वो कहां से आ रहा है, a से one क्या है, a का element है, तो उसकी notation है, यह e है, यह एक Greek letter है, जिसको epsilon बोलते हैं, ठीक है, यह Greek letter है, इसको epsilon बोलते हैं, तो यह epsilon का e है, यह वो वला है, ठीक है, तो one belongs to a, क्योंकि one a का element है, चलो, ऐसे ही, three belongs to a, true है, क्योंकि three a की अंदर आ रहा है, three a का element है, अच्छा, उसके पात करें जो इसका element है, जैसे नहीं आ रहा, अपर मैं क्या चाना चाहता हूँ, वो element जो a में है ही नहीं, तो जैसे इसमें 6 नहीं आ रहा, तो यह तो गलत है, क्योंकि 6 तो उसमें नहीं आ रहा, तो अगर 6 a का element नहीं है, तो मैं क्या करूँआ, इसे ऐसे कट कर दूँगा, तो यह belongs to को रिप्रेजेंड करने के लिए हम यह epsilon लगाते हैं, अगर वो belong नहीं कर रहा है, तो हम ऐसे ऐसे कट कर देंगे, this means 6 does not belong to a, ठीक है, चलो, so this is for first lecture, I think आपको एक काफी समझ में आ गया होगा, तो आपके लिए एक छोटा सा homework है, जो आपको करना है, exercise 3.1, question 1 and 2, यह homework है आपका, and about anxiety book, कुछ बचों नहीं पूछा था कि हमारे बास anxiety book नहीं है, तो don't worry about that, आप जितना भी material चाहिए, वह मैं आपको परवाइड कर वहाँगा, anxiety book हो, चाहिए आपको वीडियो लेक्चर सो, जो भी है, आपकी कोई doubts है, give us a call, कि हाँ, सर इस लेक्चर में यहाँ पर doubt आया, आप इसके बारे मेरी confusion थोड़ी सी, दूर कर दो, दूसरी बात, बुझे बताया प्रेंका ने कि कुछ बच्चों के doubts हैं, कि उन्हें maths इतना पसंद नहीं है, कि उनको ना maths इंटरस्ट नहीं रहनता है, राइट, देखे, मैं एक चीज़ समझता हूँ, maths बहुत बहुत easy subject है, अगर आप उसको ध्यान से पढ़ो, ध्यान से कर, वरना तो हर सब्जेक्ट ही difficult है, आपको यह जान के न, मतलब थोड़ा अजीब लगेगा, कि mathematics एक लोट ऐसा subject है, जिसमें 100 आ सकते हैं, ठीक है, science में आएंसा जरूरी नहीं है, physics में आएं, chemistry में आएं, नहीं सुनने को मिलेगा, maths में हर साल में सुनने को मिलेगा, ठीक है, तो आप इस subject को मैं कहूँगा, कुछ दिन पढ़िये, थोड़े दिन इंट्रस्ट बनाएं, बार बार पढ़िये, and trust me, you will love this subject, मैं इसलि आप मुझे कभी भी discuss करोगा, maths phone पर, या कभी, like real life में, जब भी lockdown और हो जाएगा, you will see, हम जो maths पढ़ा रहे है न, वो पिल्कुल different है, आप वहाँ पर बच्चों को देखोगे, वो कैसे पढ़ रहे है, maths, उनके इतरे एक अलग सी, आग सी है, कि न्यों यहार, maths पढ़ना है और यह इसलिए आते हैं, क्योंकि उनका उसमें इंटरेस्ट बन चुका है, अगर आपको यह जीब लग रहा है, कि उस संडे को भी बढ़ने आते हैं, तो थोड़े दिन रूख जाईए, मैं आपसे खुद पूछूँगा, कि आप भी संडे को बढ़ने आ रहे हैं, ठीक है तो थोड़ा सा इंटरेस्ट बनाईए इसमें, थोड़ा और कुशिश कीजिए, एक बार नहीं तो दो बार, दो बार नहीं तो तीन बार, मैं इतना समझता हो कि तिसरी बार में ऐसा होई ही नहीं सकता कि आपना मैस समझ में ना आए, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है, तो हम आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं, वीडियो को पॉस्ट कीजिए, और इसको अच्छे से नोट डाउन कीजिए, नोट बनाने कम आपको तरीका बता रहा हूं, आलवेस किप थी पैंस विद यू, वन ब्लू और तीसरी आपकी चोईस है, तो जो तीसरा पैन होगा, वो क्य आपको लगता है कि हाँ, यह बहुत अच्छे हैं, जिसे हम 10th क्लास का अभी पर देते हैं, हम क्या करते हैं, जो जो में चीज़े होती, इसको अंडरलाइन कर देते हैं, यह हाईलाइट कर देते हैं, तो यह जो थर्ड पैन होगा, वो हाईलाइट करने की काम आएगा, and trust me, जिब आपके notes काफी अच्छे होंगे, तो आपको पढ़ने का मन भी करेगा, तो इसको अच्छे से note down कीजिए, अगर कोई doubt है, तो give me a call, thank you, तो चलिए हम आगे चलते हैं, कुछ examples बनाते हैं, set theory की, हमने पढ़ा था अभी कि set क्या होता है, set is a well-defined collection of objects, मतलब मुझे confirm है, मुझे collection बनाना है, उस collection में कौन सा element आएगा, कौन सा नहीं आएगा, यह मुझे काफी confirm है, चीके, चलिए कुछ examples बनाता है हैं, हापर sets के ओपर, तो अभी मैं कुछ examples कर आ रहा हूं, examples, चीके, तो चलिए, पहले example करते हैं, तो हमें यह पता है कि natural numbers क्या होते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 7, चलते जाते हैं, कितने होते हैं, infinitely many, है ना, मारे पास infinitely many natural numbers होते हैं, तो अगर मैं उसको set में लिखना चाहता हूं, तो मैं कैसे लिखूंगा, देखो, कुछ examples ऐसे हैं, जो मैं 2-3 पहले example करवाऊंगा, उनकी notation fixed है, कि यह set यही रहेंगे, इनको ऐसे ही represent किया जाएगा, पताब यह fix हो गया, ठीके, चलो, तो जैसे suppose को मुझी natural numbers लिखने हैं, तो मैं कैसे लिखूंगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, पर यह दो खतम ही नहीं होंगे न, 7, 8, 9, 10, 11, 100,000, 1 crore, 1 billion, 1 trillion, never ends right, तो जब भी हमारे पास set में infinitely many elements होंगे, बहुत सारे elements होंगे, ठीके, जिनको मैं count नहीं कर सकता, तो मैं क्या करूंगा, पहले कुछ elements लिख दूँगा, जो पताएंगे कि next element कैसे मिल रहा है, मुझे, जैसे यहां पर 1 था, अगला कैसे मिला, 1 add करके, अगला कैसे मिलेगा, 1 add करके, अगला कैसे मिलेगा, 1 add करके, तो जब भी ऐसा काम होगा, infinitely many elements होंगे, उसमें क्या करूंगा, कुछ elements नेके बाद मैं 3 totes लगा दूँगा, ऐसे, that's set, ठीक है, तो यह क्या बनेगा, natural numbers का set, मतलब जितनी भी natural numbers इस दुनिया में है, वो सारे इसमें आच चुके, देख अच्छी बात है, कोई तुम से पूछे, कि यार, natural number गिन के बताओ, मुझे, तुम लग जाओ गए, 1, 2, 3, जैसे रिष्टे जार धर पे नहाता है, कि चल सारे जवान इसमें निकल जाएगी, है ना, वो तो कभी खत्मी नहीं होगा, पर्ट, तुम लोग थे smart, तुम लोग वोने क्या किया, कहते चलो, चलो फूफा जी, आपको लिखके दिखाते हैं, तुम लोग इने ऐसे example बना के दिखा दिया, कहते ये लो, आपको जोन सा भी पीची ये सब इसके अंदर है, फूफा जी भी परिशान, कि बच्चा smart है, इनका तो हो, है ना, चलो, तो ये मैंने set बना दिया, फिर से वही बात, मुझे naming तो करनी पड़ेगी न, इस set को में कुछ नाम तो दूँगा ही दूँगा, तो जो natural numbers का set होता है, उसे हम represent करते है capital N से, और ये fixed है, अगर कहीं पर capital N लिखा होगा, इसका मतलब है कि वो set of all natural numbers है, ठीक है, एक example और करते हैं, अच्छे देखो, अब मैं natural numbers की बात कर रहा था, अब मैं integers की बात करता हूँ, integers कुन से होते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ऐसे, फेरिदल 0, या minus 1, minus 2, minus 3, and so on, मतलब वो इधर भी बढ़ते जाते हैं, इधर भी बढ़ते जाते हैं, जैसे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, चलते जाएंगे न, बहुत सारे हैं न, तो बहुत सारे को लिखने के लिए मैं क्या करूँगा, मुझे पता है कि ये 1 है, 1 के बाद एक 1 एड़ करके आएगा, उससे अगला भी 1 एड़ कर फिर माइनस 2 आएगा, फिर माइनस 3 आएगा, और इसको भी मैंने ऐसे लिख दिया, 3 dots लगा आगे, ठीक है, तो ही क्या बन गया, the set of all integers, और set of all integers की भी एक particular notation है, एक fixed notation है, तो उसको भी हम change नहीं कर सकते, तो that is capital Z, जब भी capital Z लिखा जाएगा, that means the set of all integers, ठीक है, ठीक है, letter से, हम school जाते हैं, ठीक है, तो मुझे एक set बनाना है, जिसमे school की जो spelling है न, क्या होती है, S-C-H-O-O-L, तो मुझे एक set बनाना है, जिसमे उस school की जो spelling के जो elements से वो आ जाए, है न, जिसे S-C-H-O-O-L, है न, तो मुझे इसका set बनाना है, तो let us say that set is named as A, तो कैसे लिखू है नहीं न, आगे पीछी लिख सकता हूँ, मैं, चाहिए मैं C आगे लिखूँ, S पीछी लिखूँ, H-O-L, राइट, अब तुम लोग हम ऐसे कुछ देखके सोच रहे होंगे, क्या आसरा को school की spelling भी नहीं हाती, है न, school की spelling तो यह होती है, S-C-H-O-O-L, पर मैंने तो यहा पर double O लिखा है नहीं, राइट, सेट के अंदर कभी भी एक element दो बार नहीं लिखा जाता, मतलब सेट की representation में repetition allowed नहीं होती, ठीक है, तो उसके अंदर मैं कभी भी O, जिससे school में दो बार आता है, उसकी spelling में, तो मैं यहाँ पर एक ही बार लिखूँगा, मैं उसको दो बार नहीं लिख सकता, ठीक है, लेटर से, मुझे एक सेट बनाना है, करनाल, हम करनाल के हैं सारे, मुझे एक सेट बनाना है करनाल की spelling का, तो करनाल की spelling में ए जो है वो दो बार आता है, बट अगर मैं सेट बनाऊँगा तो उससे एक ही बार लिखना पड़ेगा, मुझे मैं दो नहीं लिख सकता लेट उसे इस सेट इस नेमड़ाइस के एंड इस विल बी के ए आर एन एल मतलब सेट में रेपेटीशन अलाउड नहीं होती वह वह एक ही चीज दो बार नहीं लिख सकता चाहे वह उसकी स्पलिंग में 50 बार आए पट जब मैं सेट में रिप्रेजेंट करू हुआ वो सिरफ और सिरफ एक बार ही आएगी ठीक है चल तो एक दो खेंपनोल बनाकर देख लेते हैं आपर हम लेट्टर से हमार पास एक ना हमने 10th क्लास में बढ़ी थी है ना जैसे सब पोस्कोरो एक स्क्वेर प्लस एक्स माइनस टू इकल्स टू इकल्स टू जीडू है है यह curiosity क्यों है हम इसको पढ़ चुक है कहाँ पर 10th क्लास में मुझे ने इसका सोलीशन निकालना एं तो चले स्के सोलीशन निकालना की कोशिश करते हैं तो कैसे कैसे करके हम क्या तो आपे जो middle term में उसको split करते थे right तो हम क्या करते थे this is x square this is minus 2 यहाँ पर ऐसी दो terms लिखो जिनको मैं add करू तो x आए और multiply करू तो minus x आए तो मैंने लिखा 2x और minus x ठीक है इस में से first two terms में से common आएगा x तो this is x plus 2 और इस में से common आएगा minus this is x plus 2 equals to 0 so x minus 1 x plus 2 is equals to 0 तो this implies x के value आएगी 1 और minus 2 ठीक है तो मुझे ना एक set बनाना है उस set के अंदर इस equation के सारे के सारे roots आने चीए ठीक है मुझे एक set बनाना है उस set के अंदर यह जो मैं equation यहाँ लिखी है इसके क्या आने चीए उसके अंदर roots आने चीए क्या क्या roots आने इसके 1 और minus 2 तो जो मैं एक set बनाऊंगा तो मैं कैसे लिखूंगा let that set बी be so that will be 1 minus 2 ठीक है तो यह मैंने क्या बनाया है एक ऐसा set जो इसके roots का set है ठीक है तो उसको मैंने ऐसे बना दिया चलो तो अच्छा मुझे के बात बताओ लेक्टा से कफी सोचने वाली बात है इस पर अच्छे से गोर कीजिएगा चाहें दो मिनिट वीडियो को पोस्ट कीजेगा और मुझे बताएगा क्या यह set बन पाएगा ठीक है तो क्रिकर तो लगबख सारी देखते आ हैं है ना मुझे यह बताओ मुझे एक set बनाना है ठीक है मुझे collection बनानी है इंडिया के best two batsmen के इंडिया के two best batsmen की ठीक है तो set बनेगा तो देखो कुछीज होगा ना fix है यहां पर जैसे मैंने set बनाए है मुझे fix है यह set जैसे school वाला set था स्कूल की spelling गा यह आज भी यही रहेगा कल भी यही रहेगा परसो भी यही रहेगा it will not change never right मेरे लिए भी सेम है आपके लिए भी सेम है किसी third person के लिए भी सेम रहे गाए यह it will not change now let us say मुझे इंडिया की two best bets मैंने का set बनाना आज तक के जब से cricket इंडिया में आए तब से तो think about it आपको मुझे यह बताना है कि क्या यह set बनेगा और अगर बनेगा तो उसके elements को ओन होगे वीडियो को post कीजिए एक मिट का समय दीजिए and try it out देखते हैं कि आपको set बनाना अगय है तो set बना देखो एक चीज़ समझो अगर वो set बनेगा लेट असे इंडिया की two best bets मैंन का set बनेगा आज तक का वो सब के लिए same रहेगा उनिफोर्म रहेगा मेरे लिए भी वही set है तुमारे भी वही set रहने वाला है उसके elements चेंज नहीं हो सकते राइट जिसे यहां पर लिखा था मैंने जिसे roots लिखी थे मैने उसी quadratic equation की उसका solution set बनाया था मैने तो सब्सक्राइब तोड़ी चेंज होंगे ऐसा थोड़ी है कि मेरे लिए उसके roots 1-2 है तुमारे लिए 1-2 है पर एक थर्ड परसे निकल के आया है कि नहीं वहीं का रवे इसकी roots तो 1-2 नहीं होगी यह सेट नहीं बनेगा है ना मतलब सेट तो uniform होता है सेट विल नेवर चेंज वह आज भी ऐसा है कल भी ऐसा रहेगा तो आपकी नजर में इंडिया के दो best batsman कौन आज तक है किसी के मन में आएगा सचिन तंदूलकर किसी के मन में आएगा मॉम्मद अजरुदिन किसी के मन में आएगा रोहित शर्मा किसी के मन में आएगा कोहली किसी के मन में आएगा शिकर दवन कोई सुचेगा हार्दिक पांट है कि तो गज़ा पले रहा है है ना क्या तकड़े श सचिन तंदुलकर है और रोहित चर्मा है कोई बोलेगा नहीं भी मेरे साब से तो विराठ और रोहित है कोई फिर एकोर आगा नहीं यार मेरे साथ तो शिकर्दवन और आपध देख पांड्या है !! कन्फूजन हो गई न है कि वो तो कह रहा है मेरे साब से ये set बनेगा, वो कह रहा है, मेरे साब से ये set बनेगा, वो कह रहा है, मेरे साब से ये set बनेगा, वह तो confusion हो गई, प्रहम ने set की definition में क्या पढ़ाता, there shall be no confusion regarding the inclusion or exclusion of elements, मतलब कोई confusion नहीं होनी चीए, वो set सब के लिए same रहन चीए, तो ये जो इंडिया की two best batsmen का set हम बनाने वाले थे, ये set नहीं बन सकता, not possible, क्यों? क्योंकि यहां पर confusion आ गई, कि उस इनसान का, इस set को लेके जो perception है, वो अलग है, और उस इनसान का, इसके लिए perception अलग है, बट अगर set बनेगा, तो सब का perception, same रहना चीए, सब की views, same रहना चीए, कि set तो यहीं बनने वा कोई बोलेगा, नहीं यार, रक्षे कोई, कोई बोलेगा, वाई, टॉम क्रूज है, कोई बोलेगा, यार वो है ना, वो टाइटनिक वाला हीरो, वो लिनार्डो, वो बनेगा, कोई बोलेगा, ये बई, आइरन मैन, तो set तो फिर भी नहीं बनेगा, क्यों? क्योंकि किसी के किसे के लिए कोई बेस्ट एक्टर है, किसे के लिए कोई बेस्ट एक्टर है, तो फिर से confusion आगी यहां पर, confusion तो नहीं होनी चाहिए, तो ये भी कोई set नहीं बनेगा, राइट, तो ये कुछ examples हैं, जो मैंने आपको set के दिये हैं, अब आप क्या कीजिए, आपके जो भी school का या नहीं होंगे, उस set के कुछ भी नाम दीजिए, एक set बनाईए, ठीक है, जिसे हर्याना ही है, letter से, मैं हर्याना की बात करता हूँ, मैं एक नए set बनाता हूँ, and let that set be noted by H, तो हर्याना के अंदर जो पहले elements, अगर मैं बनाओं तो H आएगा, A आएगा, R आएगा, Y आएग नाई, A भी पहले आचुक गया है, तो A तो नहीं आएगा, इतने ही letter से हर्याना की spelling में, तो यही set बनेगा, इससे बड़ा set नहीं बन पाएगा, राइट, चले, तो एक question है, जो मैं इसको अपर करवा रहा हूँ, fill in the blank से है, क्योंकि हमारा pattern change हुआ है, CVC का, तो हमारे exam में फिलप्स भी आएंगे, तो एक question है, जो मैं फिलप्स के उपर आपको करवा रहा हूँ, ठीक है, तो let's say, एक example है, question है मैं आपको करवा रहा हूँ, कि A कोई set है, इसके अंदर elements है, 1, 5, minus 3, 100, और let's say 6, ठीक है, फिलप्स कैसे बना रहा हूँ, मैं, पहला फिलप्स यह है, कि 1, dash, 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 A, second, 5, dash, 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 A, third, let's say, मैंने कोई element ले लिया, let's say 7, 7, dash, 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 A, and fourth is, let's say, I'm taking 100, dash, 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 A, और एक last part, let's say 15, 15, dash, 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 A, तो मुझे यह बताना है, कि जो फिलप्स बीच में है, इसमें कौन सा sign आएगा, वो belongs to वाला, जो हमने थोड़े पहले देखा था, यह वाला आएगा, या फिर यह वाला आएगा, मुझे यह बताना है, कि इन में से कौन सा sign आएगा, right, मुझे यह पता है, यह वाला sign तब आएगा, जब वो element उस set के अंदर पढ़ा होगा, जैसे 1 है, इस पर अगर मैं यह वाला sign लगाऊँगा, कब लगाऊँगा, जब 1 A के अंदर पढ़ा होगा, और 1 A के अंदर है, तो यहाँ पर कौन सा sign आएगा, belongs to का, ठीक है, 5 चेक कि है, मैंने A में पढ़ा है, हाँ पढ तो यह ऐसे होगा, चीक है, तो यह कुछ examples है, जो मैंने आपको set के अपर करवाया है, इसके बाद हम एक अगला topic पढ़ेंगे, अगले topic में हम क्या पढ़ने वाले हैं, कि set को represent करने के तरीके कितने हैं, एक तरीका हम देख चुके हैं, एक तरीका और है, set को represent करने का, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, अगर किसी कोई भी doubt है वीडियो से related, तो you can call me anytime, मेरे number यहाँ पर लिखें हैं दोनों, तो आप मुझे call कर सकते हैं, और अपने doubts ले सकते हैं, thank you